Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number three. Find the least number which must be added to the following numbers to make them a perfect square. तो इन सभी नंबर्स में क्या ऐड करेंगे कि ये नंबर्स perfect square हो जाएं, यही फाइंड करना है, और वह least number क्या होगी जिसको ऐड करना है। तो समझिएगा, जैसा कि मैंने क्वेश्चन नंबर टू में बताया था कि दो तरह के नंबर्स होते हैं, ठीक है, एक जो perfect square होते हैं और एक जो perfect square नहीं होते। तो जो perfect square होते हैं उनका तो Long division method से करने पर, सॉल्व Square root निकालने पर एग्जैक्टली रिमाइंडर क्या होता है, जीरो हो जाता है। लेकिन जब perfect square नहीं हो नहीं होता है कोई नंबर, तो उसको हम perfect square बना सकते हैं कुछ ऐड करके या फिर कुछ सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है। तो हमने सब्ट्रैक्शन वाला क्वेश्चन नंबर टू में देख लिया है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में हम ये देखना है कि क्या ऐड करके बनाएंगे, ठीक है, कुछ ऐड करने में भी बन जाएगा। तो चलिए हम फर्स्ट से यहाँ पर डिस्कशन बनाते हैं, करते हैं यहाँ पर फर्स्ट से सॉल्यूशन। फर्स्ट 5607, तो पहले हम इसका Long division method से Square root निकालने की कोशिश करेंगे और उसमें देखेंगे क्या हो रहा है। 5607 पेयर बना लेंगे, यहाँ पर बन गया पेयर। अब यहाँ पर जाएगा आपको पहले पहले सेवन से, सेवन प्लस सेवन, तो यहाँ पर सेवन रख लेंगे, सेवन सेवन फोर्टी नाइन, यहाँ माइनस करेंगे मिलेगा आपको सिक्सटीन, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा सेवन, और ये जीरो सेवन जो है उतर जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर हो जाएगा फोर्टीन। अब यहाँ पर ले जाएंगे तो फोर्टीन के टेबल पढ़िए, देखिए कि सेवेंटी कितनी बार में आ रहा है, तो फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स होता है एंड फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी हो जाता है। तो फाइव से ले जाएंगे तो ज़्यादा आ जाएगा डेफिनेटली। तो हमें क्या करना है कि फोर से ले जाना है, तो फोर से ले जाइए, फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स हो गया, ठीक है, और फोर फोर सिक्सटीन का सिक्स हो गया, वन कैरी ओवर बचा, फोर फोर सिक्सटीन वन सेवनटीन का seven, one carry over, four one four and one five, means five hundred seventy six. अब यहाँ पे यदि हम माइनस करेंगे यहाँ पर क्या मिलेगा, सेवन में सिक्स जाएगा वन, और यहाँ पे हो गया टेन, टेन में सेवन जाएगा थ्री, और यहाँ पे सिक्स बचा, सिक्स में फाइव जाएगा वन, वन थर्टी वन। अब ध्यान दीजिएगा वन थर्टी वन क्या है, यही वो नंबर है जिसको सेपरेट करने पर इसमें ये बन जाएगा perfect square. लेकिन सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट कर तो निकालना नहीं है, हमें क्या करना है कि वो ऐड करना है, क्या ऐड करें इसमें कि ये perfect square बन जाए। तो अब यहाँ ध्यान दीजिए, कंसेप्ट यहीं पर सब कुछ है। हमने जो अभी किया है वो ये किया है कि 5607 से ये जो नंबर है वो perfect square नहीं है डेफिनेटली, ओके, दिया हुआ यहाँ पर 5607 क्या है, perfect square नहीं है, इसको perfect square बनाना है। तो यह नंबर जो है ग्रेटर होगी, मैंने इससे एक छोटी नंबर होगी, इस नंबर से छोटी नंबर इधर एक ऐसा होगा जो इसमें से कुछ माइनस करने पर इधर एक नंबर मिलेगा जो perfect square होगा और ये बनेगा इस तरीके से। 131 में से 131 यदि माइनस कर देंगे इसमें से तो बन जाएगा वो नंबर यहाँ पर जो perfect square होगा और वो इसमें इससे छोटी नंबर होगी। लेकिन इससे कुछ बड़ा नंबर भी एक होगा जो इससे इसमें कुछ ऐड करने पर आगे मिल जाएगा। ठीक है, तो हमने ये वाला नंबर तो यहाँ सेपरेट करके निकाल ही लेंगे। ठीक है, तो हम यहाँ सेपरेट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए वन माइनस करेंगे या वन थर्टी वन को इसमें से माइनस कर दीजिए तो मिलेगा आपको वन माइनस करेंगे सेवन में से तो मिलेगा सिक्स, फिर थ्री माइनस करेंगे जीरो में से नहीं हो जा पाएगा, यहाँ टेन टेन में से थ्री जाएगा सेवन हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ सेवन, यहाँ फाइव में जाएगा, फाइव में से वन जाएगा फोर, और यहाँ पे फाइव ही बचा five, five thousand four hundred seventy six. ये वो नंबर होगी जो perfect square होगी जो इससे लेस होगी, लेकिन हमें इसके आगे वाला निकालना है, मतलब इसमें क्या ऐड करें, इसमें क्या ऐड करेंगे कि ये नंबर आ जाएगा। और इसमें से सब्ट्रैक्ट करने पर तो मिल गया था, इसमें से ये नंबर जो है मिल गया था माइनस वन थर्टी वन करने पर, लेकिन इसमें जो है क्या ऐड करेंगे प्लस समथिंग करेंगे कि ये नंबर आ जाएगी आगे वाली, यही आपको निकालना है। ठीक है, तो करेंगे क्या कि इसको एक बार और करते हैं और थोड़ा सा इसमें समझते हैं कि जब ऐसा क्वेश्चन रहता है ऐड करने वाला तो इसमें कैसे किया जाता है। तो इतना लिख लिए, उसके बाद से फिर से हम यहाँ पर करेंगे सेवन से, पेयर बना लीजिए यहाँ पर, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक वैसे ही सब बचा बचता रहेगा, यहाँ पे क्या बचेगा सेवन बचेगा और जीरो सेवन उतर जाएगा। अब यहीं पर लास्ट में, लास्ट में जो है सब कुछ है, यहाँ पर ऐड कर लीजिए, सेवन हो जाएगा फोर्टीन। अब यहाँ लास्ट में पहली बार ले गए थे फोर से ना, अब एक बार अधिक बार ले जाएंगे, मतलब फोर से नहीं बल्कि फाइव से ले जाएंगे, और फिर देखिए क्या होता है। यदि हम फाइव से ले जाते हैं तो क्या होगा, फाइव से ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, one carry over, sorry two carry over, and five four twenty और टू ट्वेंटी टू का two, two carry over, five one five and two seven, seven hundred twenty five आ गया। अब ध्यान दीजिए, यहीं पर सारी जो चीजें हैं समझने की वो यहीं पर है। हमने ये एक अधिक से ले गया तो क्या हुआ कि ये जो सेवन हंड्रेड सेवन से थोड़ा सा अधिक आ गया नंबर, तो यहीं पर सोचना है कि हम इस सेवन हंड्रेड सेवन में क्या ऐड करेंगे प्लस एक्स, मैंने सेवन हंड्रेड सेवन में क्या ऐड कर दें कि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आ जाए। तो यदि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आ जाता है सेवन हंड्रेड सेवन में कुछ ऐड करके, तो वही वो नंबर होगी least number जो इसमें ऐड करने पर, इसमें ऐड करने पर एग्जैक्टली वो जीरो जीरो रिमाइंडर दे देगा, है कि नहीं। मतलब कि अब सेवन हंड्रेड सेवन में क्या ऐड करेंगे कि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ बन गया हमारा इक्वेशन कि सेवन हंड्रेड सॉरी सेवन हंड्रेड सेवन में ऐड करें क्या, मीन्स एक्स मान लिया हमने, यदि एक्स ऐड करेंगे तो मिलना चाहिए कितना सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से निकाल लीजिए एक्स कितना मिलेगा seven hundred twenty five minus seven hundred seven. अब ये माइनस करने में कितना मिलेगा, यहाँ हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से सेवन जाएगा फिफ्टीन में से सेवन होगा तो एट बचेगा, और यहाँ पर देखिए टू बचा, वन बचा, वन जीरो जब वन ही हो गया यहाँ पर, और सेवन खत्म हो गया, एटीन मिला। तो ये x बराबर मिला हमें एटीन, माने एटीन यदि हम ऐड कर देंगे सेवन हंड्रेड सेवन में तो ये सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के बराबर हो जाएगा, मतलब इसके बराबर हो जाएगा, और जब इसके बराबर हो जाएगा तो माइनस करने पे क्या आ जाएगा, जीरो जीरो आ जाएगा। ओके, तो यही आपको नंबर वो होगा, वही यही वो least number है जिसको ऐड करने पर इसमें, इसमें प्लस वही एटीन करनी है, यही एटीन करना है प्लस इसमें, जिससे कि ये नंबर जो है perfect square बन जाएगी, क्योंकि रिमाइंडर यहाँ पे जीरो आने लगेगा यदि एटीन ऐड कर देंगे तो, क्योंकि लास्ट में फाइव से ले जाने पर सेवन ट्वेंटी फाइव आएगा और यहाँ पर भी माइनस करने पर सेवन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा यदि हम एटीन ऐड कर चुके होंगे तो। मतलब कि यहाँ पर जो नंबर बनेगी वो यहाँ पर एटीन ऐड करने पे बनेगा, ठीक है। और ये कैसे आया, एक बार अधिक बार ले जाने पर, ठीक है। कॉन्सेप्ट यहाँ पर यहीं पर है, शॉर्टकट मेथड इसका यही होगा कि एक बार अधिक बार ले जाएंगे। पहली बार सेवन और फोर से गया था, अब गया था सेवन और फाइव से जाएगा, मतलब कि लास्ट में एक बार अधिक से इंक्रीज हो गया यहाँ पर। पहली बार कितना था, फोर था, अब कर दिए फाइव से, तब हम देखेंगे कितना ऐड करने पर रिमाइंडर जीरो आ रहा है। तो अब यहाँ पर मिल गया x बराबर एटीन, तो hence eighteen is that least number which must be subtracted from the this number, sorry which must be added to this number to make it a perfect square. और एटीन ऐड करने पर क्या मिलेगा, देखिए एट सेवन फिफ्टीन, फिफ्टीन का five, one carry over and one and one, ये टू हो जाएगा, एंड और यहाँ पे हो जाएगा क्या, सिक्स फाइव सिक्स वही रहेगा, सिक्स एंड फाइव, तो five thousand six hundred twenty five, this number is your perfect square. और ये नंबर जो है इससे बड़ा है, और क्या करने पर मिला है, प्लस एटीन ऐड करने में मिला है, और ये नंबर क्या है, छोटा है इससे, और माइनस वन थर्टी वन करने पे मिला है। तो यही समझना है आपको, निकालना जब ये रहेगा तो एक अधिक बार ले जाएंगे, मीन सेवेंटी फाइव, मतलब यहां पर आप लिख सकते हो इस तरीके से, यहां से कि इट इंप्लाइज कि फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेवन जो है ग्रेटर है, ये नंबर किसका Square है, सेवेंटी फोर का Square है, ये नंबर क्या है, सेवेंटी फोर का Square है, और ये लेस देन है, ये कौन सा नंबर है, ये नंबर जो है सेवेंटी फाइव का Square है, ठीक है। तो ये नंबर जो है perfect square होगा यदि हम इधर जाएंगे तो, मतलब सेवेंटी फाइव का Square ला दे तो, मतलब कि प्लस एटीन करना पड़ेगा, और ये नंबर जो है perfect square फिर भी हो जाएगा यदि हम सेपरेट कुछ कर दें, और सेपरेट करना पड़ेगा हमें वन थर्टी वन जो कि यहाँ से मिला। तो खैर हमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है कि मतलब कि हमें निकालने के लिए यहाँ पर बस हमें कुछ ऐड करना है लास्ट वाले में, लास्ट वाले में क्या ऐड कर दें कि हमारा हो जाए, और जो यहाँ पे नंबर ऑफ टाइम्स में ले जा रहे हैं एक इंक्रीज करके ले जाना है, जितना भी यहाँ पर रहेगा लास्ट में आएगा उससे एक बार अधिक बार ले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम समझाते हैं आपको सभी में। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, hence eighteen is the least number Least number which must be added, which must be added. Okay, तो हमारा यही आंसर है 18। ओके, अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। तो इसको इरेज कर लेते हैं। ओके, अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकेंड पार्ट। ये आपका है 4931। तो इसमें आप उतना लेंदी नहीं करेंगे जैसा ऐसा, ऐसा कर रहे थे। सिंपली हम इसको एक बार अधिक से ले जाएँगे लास्ट भी बार, ठीक है, लास्ट में, और वहीं से हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए लिखते हैं इसको 4931 पेयर बना दिया हम यहाँ पर, और पहली बार जाएगा 7 से, 7 से क्या हो जाएगा 49, ये कैंसिल आउट हो गया, अब 31 यहाँ बचा, और ये सेवन सेवन फोर्टीन हो गया। अब देखिए ये अब नहीं जा पाएगा, नहीं जा पाएगा तो कोई बात नहीं, एक बार हम ले जाएँगे, क्योंकि हमें पता है कि हम हमेशा एक अधिक बार ले जाते हैं जब हमें ऐड करने वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे मतलब यूज करना हो तो। तो मतलब कि एक बार अधिक ले जाएँगे, मतलब 1 से ले जाएँगे यहाँ पर, तो मिलेगा आपको 141। अब ये चेक करना है कि 31 में क्या ऐड कर दें कि 141 के बराबर हो जाए, तो यही वो x निकालना है। इसलिए क्या हो जाएगा 31 plus x must be equal to 141, और यहाँ से वो जो x निकलेगा वो आ जाएगा 141 माइनस 31, और माइनस करेंगे तो मिलेगा 0, 4 में से 3 जाएगा 1, और ये 1 तो है ही 110। तो 110 is that least number which must be added to this number to make it a perfect square, क्योंकि हम यदि 110 इसमें ऐड कर देंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली 141 आएगा और लास्ट में कट के 0 हो जाएगा। ठीक है, मतलब ये x इसीलिए यहाँ पर निकाला जा रहा है। तो ये जो x 110 है, फिर से बता देता हूँ, इसको हमें इसमें यदि ऐड कर दें तो यहाँ पर जब इसे सॉल्व करने के बाद यहाँ पर आएगा 141, मतलब कि माइनस करने पर, क्योंकि जब ऐड करेंगे 110 तो यहाँ, यहाँ हो जाएगा ये 41 और यहाँ पे 050 हो जाएगा, 5041 हो जाएगा, और जब माइनस करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे आएगा 141 आएगा, और 1 से ले जाने पर 141 आएगा ही, कट जाएगा। तो यहाँ से मिल जा रहा है आपको कि कौन सा नंबर ऐड करना पड़ेगा इसमें ताकि ये perfect square बन जाए। तो 110 इज दैट नंबर। तो क्लियरली सो, uh, 110 is the least number, least number which must be sorry which must be added, आदत पड़ गई है सब्ट्रैक्ट लिखने की, okay, added, which must be added to 4931 to make it a perfect square. हमारा आंसर यही है बस, तो हमें बस यही लिख देना है, यही आंसर है करेक्ट। अब चलते हैं आगे third part, sorry solution of third. हमारा थर्ड है 4515600। अब यहाँ डबल पेयर बन रहा है, यहाँ बन गया, यहाँ बन गया और ये 4 का बन गया, तो 4 मिल जाएंगे तो 2 प्लस 2। देखिए यहाँ पर हमेशा आप देखिएगा लास्ट में जो है ना एक इंक्रीज करके ले जाना है, और जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे करना है। तो 2 2 ये हो गया 4, उसके बाद से यहाँ पे ये सॉरी ऐड हो गया, यहाँ पे ये 4 हो गया, वो खत्म हो गया, यहाँ पर 51 आ जाएगा यहाँ पे। ओके, 51 मिल जाना होगा तो 1 से ले, लेकर जा सकते हैं। तो पहली बार 2 से गया था, दूसरी बार जाएगा 1 से, तो 1 1 जा, यहाँ पे 1 रहेगा और 1 4 जा 4, माइनस करेंगे मिलेगा आपको 10, और आगे वाला उतार लेंगे नंबर मतलब 56, और यहाँ पे आ जाएगा 2 एंड 4, 42 हो जाएगा। अब यहाँ से 4 2 जा दो बार में जा सकता है, यहाँ डबल जीरो भी है तो अभी लास्ट नहीं आया है, देखिए अभी लास्ट में उतारना है, लास्ट में जब उतारने के बाद हम ले जाएंगे, ठीक है, तो दो बार में चला जाएगा। 2 2 जा 4, 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, माइनस कर लीजिए, यहाँ मिलेगा 2 और यहाँ मिलेगा 1, ये हो गया 10 में से 8 जाएगा 2, 212। अब ये 0 0 उतार लेंगे। अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं तो मिलेगा हमें 4 2 एंड 4, 4 2 एंड 4। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपको जिससे भी ले जाना है एक अधिक लेकर जाना है, जिससे कि इससे थोड़ा सा बड़ा नंबर आ जाए, ठीक है, इससे मतलब बड़ा नंबर आना चाहिए। तो हम देखेंगे कि सबसे पहले कि किस नंबर से ले जाने पर चला जाएगा, माने इससे कम नंबर कौन सा है, किससे ले जाने पर इससे लेस में आएगा। तो उसको चेक करने के लिए 4 से 4 का डबल पढ़िए, देखिए 20 कितने, 21 कितने बार आ रहा है, तो 4 5 20 आ जा रहा है, तो 5 टाइम्स में ये आ जाएगा। मतलब कि हम यदि 5 से ले जाएंगे तो हो सकता है इससे छोटा आए, तो चेक कर लेते हैं एक बार। तो 5 से ले जाएंगे तो क्या आएगा देखते हैं, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव का five, two carry over, five four twenty का two, two carry over, and five two ज़ा टेन एंड टू ट्वेल्व का two one carry over and five four twenty and twenty one. देखिए ये अधिक आ गया, एकदम करेक्ट हमने ले गए, पाँच बार ले गए, मतलब कि एक थोड़ा सा अधिक आ गया ये नंबर इससे। मतलब यहाँ पर जो मिला हमें क्या मिला है कि टू तो यहाँ पे twenty one thousand two hundred मिला और twenty one thousand two hundred twenty five आ गया यहाँ पर, मतलब कि ये नंबर इस थोड़ा सा बड़ी है। तो अब बताइए इस नंबर में क्या ऐड कर देंगे कि इसके बराबर हो जाए, बस यही सोचना है। एक बार अधिक ले जाना है यहाँ पर और आपको ये देखना है कि जब बड़ा नंबर आ जाएगा जिसमें ले जाना होगा उससे बड़ा नंबर आएगा, और जब बड़ा नंबर आ जाएगा तो आपको ये चेक करना है कि जो ऊपर वाला नंबर है उसमें क्या ऐड कर दें कि इसके बराबर हो जाए। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि clearly, clearly two one two double zero में एक्स क्या ऐड करें कि मिल जाए हमें टू वन टू टू फाइव। तो यहाँ से एक्स मिल जाएगा टू वन टू टू फाइव में से माइनस करेंगे इतना टू वन टू डबल जीरो, यहाँ मिल जाएगा कितना, यहाँ मिल जाएगा केवल twenty five. Twenty five is the least number, यही वो least number है जिसको ऐड करने पर इसमें ये perfect square बन जाएगा, क्योंकि जब ये ट्वेंटी फाइव ऐड करेंगे इसमें तो ये एग्जैक्टली इसके बराबर आ जाएगा और ये रिमाइंडर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। इट मीन्स ये जो नंबर है वो perfect square बन जाएगी यदि ट्वेंटी फाइव इसमें ऐड कर दें तो। मतलब कि यदि हम इसमें ट्वेंटी फाइव ऐड करेंगे तो ये perfect square बन जाएगा। इसका मतलब कि हमारा आंसर तो यही है, तो लिख सकते हैं कि hence twenty five is the least number which must be added to four five one five six double zero to make it a perfect square, to make it a perfect square. Okay, तो अब जो है हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर आप निकाल सकते हैं कि कौन सा नंबर ऐड करने में बनेगा, केवल इस ट्वेंटी फाइव को इसमें ऐड कर दीजिएगा और आपको ये भी, आप ये भी निकाल सकते हो कि मतलब जो बनेगा perfect square तो उसका स्क्वायर रूट क्या होगा। आप केवल यहाँ से नंबर जो है ना टू है, वन है, यहाँ रखते जाइए और यहाँ पे फिर टू आया, फिर यहाँ पे लास्ट में क्या आया फाइव आया, तो यही वो नंबर होगा नए वाले नंबर का स्क्वायर रूट। ठीक है, मतलब जब ट्वेंटी फाइव ऐड करोगे इसमें तो क्या बनेगा, ये बनेगा आपका four five one five six two five. ये जो नंबर होगा इसी का जब आप निकालोगे स्क्वायर रूट तो मिलेगा आपको ये वाला number, means two one two five. Okay, चलिए हम आगे बढ़ते हैं और करते हैं फोर्थ पार्ट।
ओके, तो सॉल्व करते हैं question number four, fourth part of this question. तो हमारे पास है क्वेश्चन आपका 37460, तो यहाँ पर हो जाएगा 37460, डबल पेयर यहाँ बना, यहाँ बना, और ये आप पहले जाओगे वन से, वन प्लस वन, वन से ले जाएंगे तो टू बचेगा और यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी फोर, यहाँ हो जाएगा टू। अब यहाँ पे नाइन पे नाइन से ले जाना पड़ेगा, तो नाइन से ले जाएंगे तो नाइन नाइन जा एट्टी वन का one, eight carry over and nine two जा eighteen, eighteen and eight twenty six, minus करेंगे यहाँ मिलेगा थ्री और यहाँ फोर वन थर्टीन मिल जाएगा और ये सिक्स जीरो उतार लेंगे। अब यहाँ पर ऐड करेंगे मिलेगा eight and three thirty eight. उसके बाद अब ध्यान दीजिएगा एक बार अधिक से ले जाना है जितना भी जाएगा, तो थ्री फोर या ट्वेल्व, फोर से चला जाएगा तो फोर से अधिक ही आएगा बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल अधिक आएगा। चलिए चेक कर लेते हैं। तो फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स हो जाएगा, one carry over and four eight जा thirty two and one thirty three का थ्री, थ्री कैरी ओवर, फोर थ्री जा twelve and twelve and three fifteen. तो आप देख सकते हैं कि थर्टीन हंड्रेड सिक्सटी ये है और ये आपका आ गया फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी सिक्स, तो बिल्कुल ही बिल्कुल ही क्या हो गया, अधिक आ गया। अब यहाँ पर सोचना क्या है, अब ये बताइए थर्टीन हंड्रेड सिक्सटी में क्या ऐड कर दें कि इतना आ जाए, बस ये सोचना है। सो वन थ्री सिक्स जीरो में क्या ऐड करें कि वन फाइव थ्री सिक्स आ जाए, और यही आपको निकालना है कि क्या ऐड करना है, एक्स की वैल्यू निकालना है। तो वन फाइव थ्री सिक्स में से माइनस कर लीजिए वन थ्री सिक्स जीरो, क्या मिलेगा, सिक्स यहाँ पे मिलेगा, और थर्टीन में से सिक्स माइनस करेंगे सेवन मिलेगा, और यहाँ फोर हो जाएगा one, one seventy six. One seventy six is that least number which must be added to this number so that it becomes a perfect square. Okay, तो वन सेवेंटी सिक्स ही इसमें ऐड करना पड़ेगा और दिस इज योर आंसर। तो इसमें आप लिख लीजिएगा सब कुछ जो भी लिखना होता है इसमें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट वन फिफ्थ। तो ये आपका नंबर है five zero six nine double zero. Pair बना लेते हैं यहाँ पर, ये बन गया। अभी सेवन चला जाएगा पहली बार, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, यहाँ बचेगा वन, वन सिक्स नाइन, यहाँ हो जाएगा फोर्टीन। अब ये एक बार में ही जाएगा, लेकिन हम एक बार में नहीं ले जाएंगे, दो बार में ले जाएंगे। सॉरी, ये तो लास्ट बार अभी नहीं जा रहा ना, अभी तो उतने कम बार में ही ले जाएंगे क्योंकि अभी तो लास्ट वाला आया नहीं। तो वन से ले जाएंगे तो वन बार जाएगा और ये मिलेगा आपको वन फोर्टी वन, यहाँ मिलेगा एट और ये सिक्स टू ट्वेंटी एट और ये डबल जीरो। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे मिलेगा आपको टू फोर वन।
वन फोर टू। अब यहाँ पर देखें कितने बन जाएगा, तो फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट होता है, दो बार में चला जाएगा, बिल्कुल दो बार में अधिक आएगा। तो टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट एंड टू वन जा टू। देखिए यहाँ पर ये ट्वेंटी एट हंड्रेड क्या है, twenty eight hundred forty four से छोटा है, तो इसमें कितना ऐड करेंगे कि twenty eight hundred forty four आ जाएगा। जितना ऐड करना होगा इसमें उतना ही इसमें ऐड करने पर ये क्या होगा, perfect square बन जाएगा, क्योंकि तभी रिमाइंडर क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो क्लियरली क्या होगा, twenty eight hundred plus x equal to होना चाहिए twenty eight hundred forty four, और यहाँ से एक्स की वैल्यू मिलेगी twenty eight hundred forty four minus twenty eight hundred, और माइनस करने में मिलेगा हमें actually forty four. So forty four is that least number which must be added to twenty eight hundred to make, sorry, to make this number a perfect square. Means यही नंबर जो है जब इसमें से ऐड करेंगे तो यही नंबर इसमें भी ऐड कर देंगे तो यहाँ पर फाइनली वैसा ही कुछ आएगा जिसे सेपरेट करने पर यहाँ पे जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो forty four is that number. तो होप कि आप समझ में आ गया होगा क्लियरली आपके इस फाइव क्वेश्चंस को देख करके कि क्या करना होगा ईच क्वेश्चंस में। Okay, thank you so much for watching, bye.